हेलो एवरीवन, आज हम लोग कवर करेंगे class eight history chapter fourth को, जिसका नाम है tribal Dikus and the vision of the golden age. ठीक है, तो चलिए कवर करते हैं। इन 1895 यानी कि 1895 में, है ना, एक बिरसा नाम के व्यक्ति थे जो कि जंगलों में और झारखंड के छोटा नागपुर के गांव में घूमा करते थे, जिन्हें लोग कहते थे कि उनके पास एक मिराकुलस पावर है, यानी कि उनके पास चमक चमत्कारी शक्तियां हैं और वो सारी बीमारियों को ठीक कर सकते हैं और वो अनाज को बढ़ा सकते हैं, यानी उनको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, बिरसा ने खुद को डिक्लेयर कर रखा था कि जो गॉड है उन्होंने उनको अपॉइंट किया है कि वो लोगों के ट्रबल को लोगों को ट्रबल से सेव करें और उनको स्लेवरी यानी कि दिकूज यानी outsider, Dikus in the sense जो मनी लेंडर हैं, ब्रिटिशर्स हैं, और इनको इनसे उनको बचाना, मतलब कि उनकी गुलामी से बचाना। और फिर तुरंत ही हज़ारों लोग उन्हें क्या करने लगे, फॉलो करने लगे और उन्हें भगवान मानने लगे और सारे लोग उनके पास अपने सारे प्रॉब्लम्स के लिए आने लगे। जो बिरसा मुंडा है वो एक मुंडा फैमिली से उनका जन्म हुआ था, जो कि छोटा नागपुर के ट्राइबल ग्रुप में आ, की ये एक ट्राइबल ग्रुप है। ठीक है, लेकिन उनके फॉलोअर्स में ऐसा नहीं है कि सिर्फ मुंडा मुंडाज ही थे, और भी सारे ट्राइबल और रीजन के लोग भी उनको फॉलो करते थे, जैसे कि संथाल हैं, उरांव हैं, ठीक है ना। और क्योंकि इसका कारण क्या था कि ये सभी जो लोग थे वो किसी ना किसी तरीके से अनहैप्पी थे, क्योंकि जो उनके लाइफ में जो चेंजेस आ रहे थे, है ना, और जो वो प्रॉब्लम फेस कर रहे थे उनको ब्रिटिश ब्रिटिशर्स के द्वारा जो उनके रूल लग रहे थे, जंगलों में जो पॉलिसीज़ आ रही थी, जो उनके जो कस्टम्स हैं उनमें वो लोग चेंजेस ला रहे थे, जिसकी वजह से वो लोग कहीं ना कहीं अनहैप्पी थे, नाखुश थे। तो उन्हें लग रहा था कि उनका जो जीवन है वो कहीं ना कहीं जो डिसअपियर हो रहा है, जो उनका फैमिलियर वे है और उनका जो रिलीजन है वो कहीं ना कहीं डेंजर में है। इस वजह से सब कोई कहीं ना कहीं दुखी था। तो आ, क्या हुआ कि जो बिरसा मुंडा है उन्होंने इन सारे प्रॉब्लम को सॉल्व किया, मतलब बिरसा मुंडा ने किन किन प्रॉब्लम को सॉल्व किया, और जो आउटसाइडर है उनको वो लोग दिकूज, है ना, दिकूज जो उनको रेफ़र करते थे, उन लोगों ने किस तरह से इन लोगों को यहाँ पे एनस्लेव किया, और जो ट्राइबल ग्रुप है इनका ब्रिटिश के अंदर कौन कौन सी आ, आ, मतलब कि क्या क्या हुई, ये चीज़ हम जानेंगे। उसके बाद से जो उनका लाइफ है वो कैसे चेंज हुआ, ठीक है ना, ये सारे क्वेश्चंस हैं जो कि हम इस चैप्टर में कवर करेंगे कि बिरसा मुंडा क्या क्या सॉल्व किए हैं, है ना, और किस तरह से आउटसाइडर ने उनको गुलाम बनाया, किस तरह से उनको प्रॉब्लम क्रिएट किए, ठीक है ना, और किस तरह से उनके जीवन के जो भी रिचुअल्स हैं वो उन्हें फील हो रहा था कि वो हमारा ख़त्म हो रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे एक फिगर इसमें हम देख सकते हैं कि जो डोंगरिया है ना, डोंगरिया कंडा की ट्राइब जो उड़ीसा में रहता है, वो लोग जो औरतें हैं वो उसको वेड करके मतलब मार्केट में जा रही हैं कुछ सामान को बेचने के लिए, जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं, ठीक है। ये डोंगरिया खांड की फीमेल है जो उड़ीसा की ट्राइब है। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि जो हमने देखा है, जो सोसाइटीज़ हैं जो कि हम लोग लास्ट ईयर पढ़ चुके हैं क्लास सेवेंथ में, तो हमने देखा है कि सबके क्या होते हैं, सारे ट्राइब्स के कुछ कस्टम्स होते हैं, कुछ रिचुअल्स होते हैं, रीति रिवाज होते हैं, ठीक है ना, जो कि ब्राह्मण्स ने बना रखा है, लेट डाउन कर रखा है, तो उनके कुछ रिचुअल्स होते हैं, कुछ उनके कस्टम्स होते हैं। अब ये जो सोसाइटीज़ हैं ये इनमें शार्प डिवीज़न नहीं है, जैसे हम लोग के यहाँ है कास्ट है, बिल्कुल शार्प डिवीज़न है, वैसा डिवीज़न जो है ट्राइबल ग्रुप में देखने को नहीं मिलता है, ठीक है ना। लेकिन ऐसा नहीं है कि उसमें मतलब कि एकदम से बिल्कुल भी नहीं है, थोड़ा बहुत है। और वो लोग क्या करते हैं कि एक जो है कॉमन किनशिप रिश्तेदारी शेयर करते हैं, और उनके यहाँ जो है वो मतलब कि सोशल जो इकोनॉमिक डिफरेंस है वो है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल नहीं है, थोड़ा बहुत है। अब आगे बढ़ते हैं। अब हम पता करते हैं कि ये जो ट्राइबल ग्रुप है वो रहते कैसे थे, ठीक है ना। तो नाइनटीन सेंचुरी में जो ट्राइबल ग्रुप है ये इंडिया के <clears throat> बहुत सारे पार्ट में रहते थे और बहुत वैरायटी के एक्टिविटीज़ ये करते थे। और उसमें कुछ जो थे वो क्या थे, झूम कल्टीवेटर। झूम कल्टीवेटर यानी कि शिफ्टिंग कल्टीवेटर का ही नाम है झूम कल्टीवेटर। तो <clears throat> झूम कल्टीवेशन में ये लोग क्या करते थे कि जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है शिफ्टिंग कल्टीवेशन, तो इसका ये सिनोनिम हो सकता है। तो इसमें क्या होता था कि स्मॉल पैचेस ऑफ लैंड होते थे जो कि जंगल में होते थे, इनको वो लोग क्या करते थे, उनके ट्री टॉप को काट करके ताकि सनलाइट अलाउ हो सके, और उसको जला करके उसको क्लियर करके फिर वहाँ पे उसकी जो राख है, ऐश है, उसको स्प्रेड कर देते थे, क्योंकि वो जो राख होता है उस उसमें पोटास होता है जो कि मिट्टी को बहुत फर्टाइल करता है। और उसको मिला करके फिर वो एक्स एक्स और हो जो है उसका फावड़ा है उससे ज़मीन को स्क्रैच करते थे और मिट्टी को प्रिपेयर करते थे, और फिर जो बीज थे उसको ब्रॉडकास्ट यानी उसको फैला देते थे, स्कैटर कर देते थे फील्ड में, instead of ploughing the land, यानी वो उसको जोतते नहीं थे, है ना, और बी को बीज को वो क्या कर देते थे, रोप देते थे। एक बार जब फल जो है वो काटने के लिए, हार्वेस्ट करने के लिए रेडी हो जाता था, वो दूसरे ज़मीन पे चले जाते थे और उस फील्ड को वो लोग फैलो यानी कि परती छोड़ देते थे फॉर सेवरल ईयर्स। अब ये फैलो क्या होता है, परती ज़मीन क्या होता है कि जब क्योंकि जो हमारे जो धरती पे सारे जो ज़मीन है उसमें जो जो वो फर्टिलिटी है, जो उनका उपजाऊपन है, सब में एक समान नहीं है। किसी में बहुत ज़्यादा है, किसी में थोड़ा सा कम है, किसी में बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, तो उस तरह से है। तो वैसा ज़मीन जिसमें कि जो फर्टिलिटी है वो थोड़ी कम है, तो उसमें जैसे कि अगर आप एक बार खेती करते हैं तो उसका न्यूट्रिएंट्स जो है वो निकल जाता है, तो उसको कुछ साल तक अगर हम फैलो परती छोड़ देते हैं तो वो उसमें जो जिस उसमें भी जो हैं न्यूट्रिएंट्स वो उसमें रिप्लेनिश हो जाते हैं, यानी वापस से ऐड हो जाते हैं, फिर उससे आप उस पर खेती कर सकते हैं। तो फैलो यही होता है, ठीक है। बैरन अलग होता है और फैलो अलग होता है। बैरन मतलब बंजर, ठीक है, यानी कि उसमें खेती करना उतना पॉसिबल नहीं है, बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। अगर हम उसमें कुछ कुछ करके, है ना, अच्छे से कर लें, ज़मीन को अच्छा बना लें तो ठीक है, लेकिन फैलो जो होता है इसमें थोड़ा बहुत होता है और इसीलिए इसको हम लोग को परती छोड़ना पड़ता है। चलिए, जो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स हैं इन्होंने देखा कि जो हिली और फॉरेस्टेड एरिया है जो कि नॉर्थ ईस्ट और सेंट्रल इंडिया के ट्रैक में है, है ना, यहाँ पे जो ट्राइबल हैं वो फ्री मूवमेंट करते थे जंगलों के अंदर, ठीक है ना, जिसकी वजह से जो लैंड है फॉरेस्ट में जो भी जो क्रॉप है वो उसमें आसानी से वो उगा पा रहे थे, ठीक है। इसीलिए इसका नाम हो रहा था शिफ्टिंग कल्टीवेशन, क्योंकि वो जंगलों में घूम घूम कर खेती करते थे, फिर ज़मीन को छोड़ कर के दूसरे ज़मीन पे करते थे, तो इसलिए इसका नाम था झूम कल्टीवेशन या शिफ्टिंग कल्टीवेशन। अब ये साल क्या है, साल एक पेड़ है, ठीक है ना, और महुआ, यह महुआ भी एक तरह का, आ, महुआ का भी एक पेड़ होता है जो कि फ्लावर होता है, इसको अल्कोहल बनाने में <clears throat> और लोग ऐसे भी खाते हैं। अब यहाँ पे देखना है कि आ, ऐसा नहीं है कि सारे जो थे वो कल्टीवेटर्स ही थे, कुछ जो थे वो हंटर और गैदरर्स भी थे, ठीक है। तो बहुत सारे रीजन में जो ट्राइबल ग्रुप्स थे वो शिकार करते थे, है ना, और जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस है यानी कि फल है, कंदमूल फल जो भी है, जड़ी बूटी, उसको गैदर भी करते थे। और उनके लिए जो जंगल था वो एक इसेंशियल था फॉर सर्वाइवल, यानी उनके जीवन के लिए जंगल बहुत ही आवश्यक था, ठीक है ना। और जो खोंड थे वो इस तरह जो कि उड़ीसा जंगलों में इस तरह की जो कम्युनिटी है वो रहा करती थी, वो रेगुलरली, है ना, जाते थे शिकार पे जाते थे और जो भी मीट वगैरह मिलता था वो आपस में क्या कर लेते थे, डिवाइड कर लेते थे और इस तरह से वो अपना जीवन यापन करते थे। इसके साथ साथ वो फ्रूट्स भी खाते थे, रूट्स भी खाते थे, है ना, जो जंगल से वो कलेक्ट करते थे और उसको कुक करके, है ना, उससे जो ऑयल है एक्सट्रैक्ट करके <clears throat> जो साल का और महुआ का सीड्स है उससे ऑयल भी निकालते थे। वो जंगल के बहुत सारे श्रब्स और हर्ब्स, है ना, जड़ी बूटियों को भी वो इस्तेमाल करते थे फॉर मेडिसिनल पर्पज़, दवाई के लिए। और वो कभी-कभी इस जो प्रोडक्ट है, है ना, उसको वो बेचा भी करते थे लोकल मार्केट में। जैसा कि कभी-कभी हम लोग को किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ जाती है जंगल की तो नहीं मिल पाता है, तो ये लोग क्योंकि उसके पास रहते हैं और प्लस ये है कि हम लोग जंगल में जाकर उसको पहचान भी नहीं सकते हैं, तो इस तरह की चीज़ें वो लोकल मार्केट में बेचते थे, उनसे उनको थोड़ा बहुत इनकम होता था। <clears throat> जो लोकल वीवर थे, लेदर वर्कर, है ना, वो खोंड को टर्न हुए, टर्न इन द सेंस कि वो उनके पास जाते थे क्योंकि उनको सप्लाईज चाहिए कुसुम का और पलश का, है ना, पलश जो फूल है जो आप लोग प्लासी के युद्ध में एक बार पढ़े हैं, तो ये सब के लिए वो लोग खोंड के पास जाते थे और उनसे इस, इसके सप्लाई के लिए बोलते थे।
अब जो हमने देखा कि जो सप्लाईज है ये जो फॉरेस्ट है, अब इसमें जो राइस है और अदर ग्रेन्स है, है ना, ये कहाँ से आएगा, क्योंकि वहाँ पे जो हो रहा है बहुत स्मॉल पैचेस पे हो रहा है, ठीक है। तो इस ऐसे समय पे वो क्या करते थे कि जो गुड्स है उसको एक्सचेंज करते थे, यानी कि कोई सामान फल का जंगल का दे दिया और उसके बदले में चावल, गेहूँ या अदर ग्रेन्स को ले लिया, जो उनको ज़रूरत होता था, जो उनको नीड होता था, जंगल, जंगल के प्रोड्यूस के बदले वो लोग उसे ले लेते थे, ठीक है। और कभी-कभी क्या होता था कि उनको अपने जो स्मॉल अमाउंट ऑफ अर्निंग होती थी उससे उनको कुछ कुछ सामान ख़रीदना भी पड़ता था, और कभी उसमें से जो कुछ थे वो ऑड जॉब करते थे। ऑड जॉब उनके नज़र में ऑड जॉब क्या था, जो उनके कस्टम्स के अलावा था, ठीक है ना, जैसे कि लोड कैरी करना, है ना, रोड बनाना, या फिर लेबर का काम करना, या फिर एज अ पीजेंट का काम करना, फार्मर का काम करना, तो ये उनके नज़र में क्या था, ऑड जॉब था, ठीक है। तो जब धीरे धीरे जो सप्लाईज है, है ना, वो श्रैंक यानी जो घटी, तो जो ट्राइबल पीपल हैं वो इंक्रीजिंगली क्या हुए, मतलब कि लेबर के यानी कि काम के रूप, काम के लिए वो लोग वेंडर करने लगे, यानी घूमने लगे कि अब क्या करें, क्योंकि जीवन यापन करना था, ठीक है। और उसमें से बहुत सारे थे जिस जो कि सेंट्रल इंडिया के जो बैगाज थे, है ना, वो ये काम करने के लिए रिलेक्टेंट थे, यानी वो नहीं करना चाहते थे, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था कि ये काम करना हमारी जो डिग्निटी है इसके खिलाफ है, ठीक है ना। ऐसे हमारे यहाँ होता है, जैसे कि मानते हैं कि एक मतलब ऐसा आप माइंड मत कीजिएगा, जैसे कि लोग बोलते हैं दर्जी है, ठीक है ना, तो लोगों के माइंड में है कि भाई दो जो दर्जी है वो कपड़ा सिलता है, ठीक है ना, और दूसरे कास्ट के लोग हम सोच सकते हैं कि अरे हम, हम आ, मतलब ऐसा सिलाई करेंगे तो हो सकता है कि हमें समाज में, हालांकि ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि अगर आपके, अगर आपके पास टैलेंट है तो आप बहुत अच्छे क्या कर सकते हैं, कपड़ा बनाने वाले हो सकते हैं, जैसे मनीष मल्होत्रा हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ये बहुत पहले की बात हो रही है, तो समाज में ऐसी चीज़ें थी तो हम पढ़ाते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं कि जो ट्राइबल ग्रुप हैं ये अक्सर, है ना, कुछ चीज़ों को ख़रीदते थे और and sell in order to get able to get goods that were not produce within the locality, और उसके बदले में वो इस चीज़ों को बेचते थे जो कि उनके लोकेलिटी में नहीं होता था, जैसे जंगल में मिलने वाली चीज़ें हैं वो उसको बेचते थे और अदर चीज़ों को ख़रीदते थे। इसकी वजह से क्या हुआ कि जो ट्रेडर्स हैं और जो मनी लेंडर्स हैं उन, उन पे उनकी जो डिपेंडेंसी है, यानी जो निर्भरता है वो बढ़ गई, और जो ट्रेडर्स हैं वो अब क्या करने लगे कि उनके अराउंड आने लगे बेचने के लिए, और जो वो गुड्स बेचते थे वो बहुत हाई प्राइस पे बेचते थे। जो मनी लेंडर है वो उनको लोन देते थे, जो ट्राइबल उनके लिए जो सामान वगैरह सप्लाई करते थे उसके बदल, बदले में लोन देते थे, जो कि बहुत हाई इंटरेस्ट पे रहता था।
तो इस तरह से ट्राइबल लोगों को कहीं ना कहीं ये लगने लगा कि जो हमारे जो मनी लेंडर हैं, ट्रेडर्स हैं, ये हमारे माइजरी के कॉज हैं और ये हमारे दुश्मन हैं, क्योंकि उनको लिए ट्रेड और मार्केट कॉमर्स के लिए उन पे डिपेंडेंट रहना लगा और उनकी वजह से उनकी जो लाइफ है वो माइजरी की तरफ जा रही थी, क्योंकि वो चीज़ों को हाई कॉस्ट पे बेचते थे और लोन भी देते थे तो बहुत हाई इंटरेस्ट देते थे, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं उनका लाइफ इफेक्ट हो रहा था। इसलिए वो उनको एज अ अपना एविल, एविल आउटसाइडर या फिर एनिमी के फॉर्म में देखने लगे। आगे देखते हैं सम हर्डर्स एनिमल्स, यानी कि कुछ जो चरवाने वाले हैं वो कुछ जो ट्राइबल ग्रुप थे, कुछ तो कुछ तो कल्टीवेटर्स थे, कुछ जो है वो हंटर्स थे और कुछ जो है वो हर्डर थे, यानी जो जानवरों को रखते हैं, पालते हैं, उसको रेयर करते हैं और उसको चराते हैं। Many tribal group lived by herding and rearing animals, यानी उनको वो चराते थे और उनको वो पालते थे। They were pastoralist who moved to the, uh, who moved with the herds of cattle or sheep according to the season, यानी कि वो जो थे, पास्टर मतलब होता है जो घास होता है, तो वो अपने नीड के अकॉर्डिंग जो है, सीज़न के अकॉर्डिंग जो है वो अपने मवेशी और शीप के साथ वो मूव करते थे। जहाँ एक जगह रहते थे, अगर वहाँ का घास ख़त्म हो जाता था या सीज़न के अकॉर्डिंग वहाँ नहीं मिलता था तो वो दूसरी जगह चले जाते थे। वही कहना है कि when the grass of one place exhausted ख़त्म हो जाता था, वो दूसरे इलाके में चले जाते थे। अब इसमें कौन कौन है, उसमें जो है पंजाब हिल्स के जो हैं वो वैन गुज्जर हैं, ठीक है ना, आंध्र प्रदेश के लबाडीज़ हैं, ये जो थे ये कैटल हर्डर्स थे। जो गड्डीज़ ऑफ कुल्लू हैं वो शेपर्ड थे, यानी कि भेड़वाहे थे, मतलब कि भेड़ चराते थे। और जो बकरवाल हैं, यानी कि जो बक, बकरी चराते थे वो कश्मीर के बकरवाल हैं। ये जो थे ये हर्डर्स ट्राइब थे जो कि जानवरों को पालते थे और उनको वो चलाते थे, ठीक है। अब इसके बाद में बोल रहे हैं नेक्स्ट ईयर में आप बहुत सारा पढ़ सकते हैं। चलिए आगे का टॉपिक देखते हैं। अब कह रहा है time to hunt, a time to sow and time to move to a new field, यानी मोस्टली ये बात हो रही है शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स के बारे में बात हो रही है। तो कह रहे हैं कि हम लोगों ने देखा कि जो <clears throat> लोग हैं सोसाइटीज़ में डिफरेंट डिफरेंट तरह के लोग जो हैं वो रहते हैं और वो एक ही टाइम पे है ना अपना सेम नोशन और वर्क वर्क टाइम मतलब कि शेयर नहीं करते हैं। जैसे कहने का मतलब है अगर हम इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल दें तो हम दो हज़ार बीस जो है या फिर इक्कीस का कोरोना काल देख सकते हैं। ये जो लॉकडाउन हुआ था इसमें कुछ लोग थे वो बहुत मज़े से घर में जो अमीर थे, जिनके पास बहुत पैसा था, <clears throat> वो आराम से खा रहे थे, तरह तरह के पकवान बना रहे थे, लॉकडाउन को एंजॉय कर रहे थे। और कुछ ऐसे भी थे मज़दूर जो कि लॉकडाउन में फंस चुके थे, जो कि घर आने के लिए तरस रहे थे, रास्ते में उनसे ज़्यादा पैसे लेकर लाया जा रहा था या फिर बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो रही थी, कितने लोगों ने रास्तों में ही दम तोड़ दिया। तो ऐसा नहीं होता है, सेम ही टाइम और वर्क में जो होते हैं अलग अलग लोग अलग अलग चीज़ों को शेयर करते हैं, ठीक है।
जो <clears throat> शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स हैं इनके जो जो क्या कहते हैं अलग अलग रीजन में जो इनके जो रेगुलेट होते थे, तो इनका जो अलग अलग काम होता था कैलेंडर के हिसाब से, यानी कि एक साल में जो है मतलब इस महीने में रोपना है, इस महीने में काटना है, इस महीने में शादी ब्याह करना है, इस तरह से इनका एक कैलेंडर जो था वो रेगुलेट होता था। तो चलिए देखते हैं, ये जो वेरियर एल्विन है, इन्होंने एक जो ब्रिटिश एंथ्रोपोलॉजिस्ट, अभी एंथ्रोपोलॉजिस्ट क्या होते हैं, जो इंसान मानव की स्टडी करते हैं, ह्यूमंस की स्टडी करते हैं, उसे हम कहते हैं एंथ्रोपोलॉजिस्ट, जो कि बैगास और खोंड के बीच में सेंट्रल इंडिया में बहुत साल तक रहे, यानी लगभग दस साल तक रहे, 1930 से लेकर के 1940 तक। और उन्होंने हमें वहाँ पे उस जो कैलेंडर है और जो डिवीज़न ऑफ टास्क था उसका एक हमें पिक्चर यहाँ पे दिया हुआ है कि वो लोग कैसे कैसे करते थे। तो in Chait women went to clearing, यानी कि चैत के महीने में जो औरतें थीं वो साफ़ करने के लिए जाती थीं, खेत को साफ़ करने के लिए। Cut stalk and were already that were already reaped, यानी जो फसल पहले से ही रोपे हुए थे उनके जो स्टॉक्स हैं, पुआल वगैरह हैं, उनको वो काटने के लिए, साफ़ करने के लिए जाती थी, ठीक है। और जो मेन थे वो लार्ज ट्री को कट करते थे और वो अपने एक रिचुअल हंट्स, यानी कि अपना जो उनका एक बना हुआ था शिकार, वो उसके शिकार के लिए जाते थे। और जो शिकार है वो फुल मून द ईस्ट, यानी कि आ, क्या कहते हैं, पूर्णिमा से शुरू होता था। और जो trap of bamboo suit for hunting, यानी कि जो ट्रैप होता है इसमें बैम्बू होता है और उसके किनारे पे एक जाला सा होता है जिसमें कि कोई जानवर फंस जाता है फिर वो नीचे गिर जाता है। तो इस तरह के ट्रैप ऑफ बैम्बू का यूज़ करते थे शिकार के लिए, ठीक है। जो औरतें थीं वो सागों के फ्रूट्स, टमारिंड, इमली, मशरूम वगैरह ये गैदर करती थी। जो बैगा वुमेन थी वो क्या करती थी कि वो मतलब कि रूट्स है ना, कांदा, महुआ, इसके सीड्स भी और रूट्स भी वो कलेक्ट करती थी, ठीक है। तो ये जितने भी आदिवासी थे सेंट्रल इंडिया के, है ना, जिसको हम लोग बैगास के नाम से जानते थे, ये बेस्ट हंटर्स थे, यानी ये जो शिकार थे वो बहुत बेस्ट करते थे। सारे आदिवासी के बीच में जो सबसे बेस्ट हंटर्स थे वो थे बैगा, बैगास। और बैगास जो है वो सेंट्रल इंडिया में पाए जाने वाले ट्राइबल ग्रुप हैं। बैसाख के महीने में क्या होती थी कि जंगल में आग लगा दी जाती थी, ठीक है ना। और जो वुमेन थी जो अनबर्न्ड वुड है उसको इकट्ठा कर कर के जलाती थी ताकि सब कुछ जल जाए। और जो मेन थे वो अभी भी शिकार ही करते थे, लेकिन गांव के करीब ही करते थे, बहुत दूर नहीं जाते थे। जेठ के महीने में रोपा जाता था, ठीक है ना। अभी भी हंटिंग चल रहा है, यानी जो मेल है अभी भी वो शिकार कर रहे हैं। और जो आषाढ़ भादो है, अब इसमें क्या करते हैं कि मेन जो है वो खेत में काम करने चले आते हैं, ठीक है। और कुआर में क्या होता है कि जो जो फ्रूट्स हैं, है ना, बीन्स के, वो पकना शुरू हो जाते हैं। और जो कार्तिक कुटकी बिकम राइप, और जो कार्तिक का महीना है उसमें वो पकना शुरू हो जाते हैं।
जो अगहन है इसमें जो है क्रॉप जो है वो रेडी हो जाता है, और जो पूस है इसमें विनोइंग यानी कि उसमें से जो अनाज को स्टॉक से निकालने का प्रोसेस होता है। और जो पूस है ये वही समय है जहाँ पे लोग, क्योंकि अनाज कट गया है और अनाज भी मिल गया तो सब लोग खुश हैं, तो डांस कर रहे हैं और शादी भी हो रही है, तो सब लोग शादी थोड़ी करेंगे, तो इसलिए कुछ लोग डांस कर रहे हैं और जो शादी कर रहे हैं। कह रहा है कि in Magh shift were made to a new Bewar, ठीक है, अब Bewar and hunting gather as the main subsistence activity. तो बेवार जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे, ये मध्य प्रदेश में यूज़ होता है शिफ्टिंग जो कल्टीवेशन है, ठीक है ना, शिफ्टिंग कल्टीवेशन का ही एक टर्म है जिसको हम लोग बेवार भी बोलते हैं, झूम कल्टीवेशन भी बोलते हैं। तो ये जो टर्म है ये मध्य प्रदेश में यूज़ होता है। तो मतलब कि वो लोग अब जो पूस है उसमें वो लोग फसल को काट लें, काटने के बाद से वो लोग अब जो भी था अपना कर लें, तो अब बेवार आ गया, यानी कि नए जगह पे शिफ्ट होने का समय आ गया है। अब ये जो साइकिल है ये जो है वो फर्स्ट ईयर का है, ठीक है ना, यानी कि ऐसा नहीं है कि मतलब ये जो डिवीज़न है वो हर साल सेम सेम होगा, क्योंकि अब उन लोगों के पास क्या होता था कि उन लोगों के पास खाने के लिए अनाज हो जाता था, तो अगले साल वो बोलते थे कि अगले साल अब नहीं काम करेंगे, मतलब कि नहीं रोपने वाला काम नहीं करेंगे, क्योंकि इस साल वो लोग क्या करेंगे कि उनके पास हंटिंग के लिए ज़्यादा समय रहेगा, क्योंकि इस साल वो छोटा मोटा, मतलब छोटा मोटा नहीं, थोड़ा मोड़ा आप लोग क्या करेंगे, बीज को रोपेंगे और उसको काटेंगे, और जो पहले पिछले साल का जो अनाज है उससे वो अपना काम चलाएंगे, ठीक है। तो <clears throat> अब जो थर्ड ईयर है ना, the it was only in the third year that the diet had to be supplemented with the forest product. और थर्ड साल में क्या होता था कि वो लोग फॉरेस्ट प्रोडक्ट से अपने डाइट को सप्लीमेंट करते थे, यानी उसमें ऐड करते थे। यानी फर्स्ट ईयर में अनाज रोपे, सेकेंड ईयर में हंटिंग चल रहा है और थोड़े मोड़े अनाज को रोपती हैं, और उसके बाद से जो थर्ड ईयर है इसमें वो लोग जो है फॉरेस्ट प्रोडक्ट भी वो लोग इंक्लूड कर लेते थे अपने फल में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ये जो एक वुमेन है, ठीक है ना, ये एक संथाल गर्ल है जो कि लकड़ी लेके जा रही है बिहार की, 1946 की ये फ़ोटो है, ठीक है। तो जो बच्चे थे वो अक्सर जो है अपने माँ के साथ जंगल में जाते थे, वहाँ के जो भी प्रोडक्ट हैं उसको गैदर करते थे और उनके साथ काम करते थे, ठीक है। चलिए अब इसमें देखते हैं कि some some took to settle cultivation, यानी कुछ लोग जो हैं, जो ट्राइबल ग्रुप है, इसमें से कुछ लोग जो हैं वो आ, आ, किसान बन गए, ठीक है ना, पीजेंट बन गए। उनको लग रहा था कि इधर उधर रोज़ भटक रहे हैं, इससे अच्छा है कि सेटल हो जाते हैं, ठीक है। तो नाइनटीन सेंचुरी के पहले जो ट्राइबल ग्रुप थे ये क्या होने लगे, सेटल डाउन होना शुरू कर दिए, और ये जो मतलब कि एक ही एक ही ज़मीन को ईयर आफ्टर ईयर उसको वो रोपने लगे, rather than instead of moving place to place, यानी एक जगह से दूसरी जगह मूव करने के बजाय वो लोग एक ही ज़मीन को बार बार रोपने लगे, जैसा कि हम लोग अभी करते हैं, ठीक है।
वो प्लग का यूज़ करते थे, है ना। और धीरे धीरे उनको क्या मिला, उस लैंड पे राइट मिल गया रोपने का, साथ साथ रहने का भी राइट मिल गया, ठीक है। तो जो मुंडास थे, जो छोटा नागपुर के थे, है ना, <clears throat> वो जिस लैंड से बिलोंग करते थे, है ना, तो वो एक क्लैन होता था, उनका एक अपना ग्रुप होता था, समूह होता था एज अ होल। और जितने भी क्लैन के जो मेंबर हैं, है ना, वो डिसेंडेंट कहलाते थे। डिसेंडेंट मतलब कि वो उसके उत्तराधिकारी कहलाते थे, जो ओरिजिनल सेटलर्स हैं उनके। और उस लैंड में जो है जो सबका शेयर होता था। तो अब ये इसके ओरिजिनल सेटलर कौन कहलाएंगे, जिसने उस ज़मीन को पहली बार क्लियर करा किया था, साफ़ किया था, वही उसके ओरिजिनल सेटलर्स थे। और जो जितने भी उसके साथ जो डिसेंडेंट आएंगे सब में उनका क्या होगा, शेयर होगा, ठीक है। <clears throat> अब जो अब देखा जाने लगा कि जो लोग थे, है ना, क्लैन में, वो पावर एक्वायर करने लगे, पावर देन अदर। कुछ उसमें चीफ बन गए और कुछ उसमें क्या हो गए, फॉलोअर। यानी जब क्लैन में पावर की बात है तो कुछ उसमें क्या हो गए, चीफ बन गए और कुछ जो है वो फॉलोअर बन गए, ठीक है ना। अब जो वो जो चीफ होते थे, जो पावरफुल मैन होते थे, वो खुद खुद नहीं रोपते थे, वो उसको क्या कर देते थे, रेंट कर देते थे, दूसरे से रोपवाते थे और जो भी चीज़ था उसमें वो शेयर ले लेते थे। जो ब्रिटिश जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने देखा कि ये जो जो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स हैं, है ना, ये बहुत मतलब क्या कर रहे हैं, ये थोड़े से उतने सिविलाइज्ड नहीं हैं, जिस उनके अपेक्षा जो सेटल्ड जो ट्राइब हैं वो ज़्यादा सिविलाइज्ड हैं, है ना। जो हंटर गैदरर्स हैं उनसे वो थोड़े से मोर सिविलाइज्ड हैं। और जो जंगल में रहते थे वो थोड़े क्या होते थे, वाइल्ड हो जाते होते थे, savage and need to be settle and civilize. और अंग्रेज़ों को ये लगता था कि जो भी घूम रहे हैं जंगल में, है ना, वो थोड़े मतलब वाइल्ड हैं, उनको सेटल किया जाए ताकि वो थोड़े से सिविलाइज्ड हो जाए। How did colonial rule affect tribal life? तो अब हम देखेंगे कि जो अंग्रेज़ों की जो रूल्स रेगुलेशंस हैं वो किस तरह से ट्राइबल ग्रुप को उन्होंने अफेक्ट किया, तो इस चीज़ को हम यहाँ पे देखेंगे। तो अब हम देखेंगे सबसे पहले कि जो ट्राइबल चीफ हैं उनके साथ क्या हुआ, ठीक है। तो अंग्रेज़ों के आने से पहले जो ट्राइबल चीफ थे बहुत ही इंपॉर्टेंट लोग थे, है ना, और उन वो एक उनका एक पावर था, अथॉरिटी थी, और प्लस जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनमें उनका कुछ कंट्रोल होता था टेरिटोरीज पे, है ना। उनको लगता था कि हम नियम कायदा बना रहे हैं, लोग हमको मान रहे हैं, तो उन्हें अच्छा लगता था। लेकिन जब अंग्रेज आए तो इनकी जो पावर है वो फीकी पड़ गई, ठीक है ना। अब वो डिसाइड करने लगे कि लोकल्स में क्या होगा। उन्होंने क्या किया अंग्रेज़ों ने कि जो ज़मीन था उस पर जो उनके जो ट्राइबल चीफ थे उनका तो उस पर राइट रहने दिया, लेकिन जो एडमिनिस्ट्रेशन का रूल है उन पर उन्होंने क्या किया कि आपको हमारे लॉज को फॉलो करना पड़ेगा, ऐसा ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने कहा। और इसके अलावा जो भी ब्रिटिश ऑफिसर्स हैं उनको ट्रिब्यूट देना है, यानी कि वो जब आते हैं तो कुछ भेंट देना है, जो वो मांगते हैं उनकी मनपसंद की चीज़ों को सप्लाई करना है, ठीक है ना। और जो जो डिसिप्लिन है, है ना, ट्राइबल ग्रुप का, वो ब्रिटिश सरकार के अकॉर्डिंग करना है। इस तरह से जो चीफ थे उन्होंने अपने अथॉरिटी को खो दिया जो कि वो स्टार्टिंग में एंजॉय करते थे। तो इस तरह से जो वो क्या कहते हैं, जो ट्रेडिशनल उनके फंक्शन थे उसको फुलफिल करने में अनेबल थे, क्योंकि अब उनके पास वो पावर रही नहीं थी, तो वो कैसे वो करेंगे। तो इस तरह से चीफ लोगों के साथ थोड़ी सी परेशानी आ गई कि उनका जो पावर और अथॉरिटी था वो कहीं ना कहीं ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने ले लिया था। अब जो कल्टीवेटर्स थे, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स, इनको क्या हुआ, ठीक है। तो जैसा कि जो अंग्रेज़ थे उनको इनसे अनकंफर्टेबल हो रहा था क्योंकि वो उनसे रेगुलर टैक्स भी नहीं ले पा रहे थे और प्लस वो थोड़े वाइल्ड थे तो उनको कंट्रोल करना भी मुश्किल हो रहा था। तो उनका एक फिक्स्ड होम नहीं था और वो चाहते थे कि जो ट्राइबल लोग हैं वो एक जगह इकट्ठे हो जाए, ठीक है। अब यहाँ पे एक फूड, यहाँ पे एक फ़ोटो है जिसमें कि जो लॉग है, है ना, जो लट्ठा है, उससे यहाँ पे हाउस बिल्ड किया जा रहा है, जो कि निशी ट्राइब के लोग हैं अरुणाचल प्रदेश के, है ना। अरुणाचल प्रदेश आप लोग याद करते चलिए कि किस किस स्टेट में कौन कौन से तरह के ट्राइब पाए जाते हैं। तो निशी ट्राइब ट्राइब्स है जो अरुणाचल प्रदेश में पाए जाते हैं, जो कि लॉग से, वुड लॉग से घर बनाते हैं। और जब भी घर बनाते हैं तो इसमें सारे गाँव के लोग क्या होते हैं, इसमें हेल्प करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक फ़ोटो है, हम देख सकते हैं, जिसमें कि कुछ महिलाएं हैं और ये जो महिलाएं हैं ये भील महिलाएं हैं, ठीक है ना। और ये गुजरात है ना, यानी कि गुजरात में किस तरह के ट्राइब्स पाए जाते हैं, भील। और ये लोग क्या कर रही हैं, कल्टीवेटिंग, मतलब कि जंगल को साफ कर रही हैं या फिर कल्टीवेशन का काम कर रही हैं। जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन है ये बहुत सारे गुजरात के बहुत सारे एरियाज़ में होता था। आप देख सकते हैं कि ये लोग लैंड को किस तरह से क्लियर कर रहे हैं कल्टीवेशन के लिए, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे। अब जो उनको सेटल डाउन करना चाहते थे पीसेंट को, जो, और उनको चाहते थे कि वो किसान बन जाए, पीजेंट कल्टीवेटर बन जाए, ऐसा अंग्रेज चाहते थे शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स के साथ। अब जो सेटल पीजेंट थे, है ना, वो आसानी से उनको कंट्रोल कर सकते थे, उनको वो एडमिनिस्टर कर सकते थे, जो कि ऑलवेज मूव करते हैं उनके अपेक्षा। तो अब इसका एक कारण था कि जो ब्रिटिश चाहते थे उनके पास एक रेगुलर रिवेन्यू भी हो, क्योंकि अगर मानते हैं कि वो यहाँ पे एक इंसान है, ठीक है ना, एक इंसान को बोले कि भाई तुमको इतना लगान देना है और पता चला कि दूसरे दिन लगान देने गए तो वो कहीं और चला गया, तो भाई कौन लगान देगा, तो इसलिए भी उनको दिक्कत हो रहा था। उसके बाद से they measure the land, define the rights and each individual, यानी कि लैंड को वो लोग मेज़र करते थे और जो भी उनके राइट्स थे वो इंडिविजुअल को वो डिफाइन करते थे, फिक्स करते थे रेवेन्यू को, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे देखते हैं कि other as you have seen chapter two, tenants were pay rent, है ना। तो हमने चैप्टर टू में देख रखा है कि लैंड ओनर को रेंट पे करना होता था और उसके बदले में वो क्या हुआ, in turn paid revenue to the state. और क्योंकि वो वही बने हुए थे, जो हमने पढ़ा था ना कि वो जो ताल्लुकदार थे वही, वही रेंट कलेक्ट करते थे।
अब हम आते हैं कि जो ब्रिटिश जो थे ना, उन्होंने एफर्ट किया था, लेकिन वो उस एफर्ट में उनको सेटल करने के एफर्ट में सक्सेसफुल नहीं हुए, क्योंकि जो सेटल्ड प्लग कल्टीवेशन था वो इतना ईजी नहीं था, क्योंकि ये जहाँ पे खेती करते थे वहाँ पानी की कमी थी, जो मिट्टी था वो सूखा था, ठीक है ना। तो ये जो थे इन्होंने जो प्लग कल्टीवेशन को रोप जोत करके लिया, तो उससे क्या हुआ कि जो फील्ड थे है ना, वो जितना मतलब कि चाहिए, जितना अनाज निकलना चाहिए उतना नहीं हो पा रहा था, क्योंकि ज़मीन ही उतनी उपजाऊ नहीं थी, ठीक है। तो जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया के जो झूम कल्टीवेटर थे है ना, इन्होंने उसको यानी कि प्लग कल्टीवेशन को अपनाने के बजाय जो उनका ट्रेडिशनल था उसी को वो लोग काउंट मतलब कि चलाते रहे, और उसके लिए उन लोगों ने वाइड स्प्रेड प्रोटेस्ट भी किया, ठीक है ना, जो कि आखिरकार जो ब्रिटिश है उसको अलाउ करना पड़ा कि भाई आप लोग जो कर रहे थे वो कैरी करते रहिए। तो अब यहाँ पे एक फ़ोटो है, हम देख सकते हैं कि इस फ़ोटो में जो ट्राइबल वर्कर्स हैं जो कि धान के राइस, धा, आंध्र प्रदेश में धान के खेत में काम कर रहे हैं, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं। Forest laws and their impact, यानी कि जो जंगल लॉ बना तो और उसका क्या क्या इम्पैक्ट हुआ। तो जो ट्राइबल ग्रुप के जो लाइफ है, आपने देख रखा था कि वो कहीं ना कहीं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जो है जंगल से वो क्या है, कनेक्टेड है, ठीक है। तो अगर जंगल में कोई भी लॉज को अगर चेंज कीजिएगा तो कहीं ना कहीं उनके ऊपर एक कंसिडरेबल इफेक्ट आएगा ट्राइबल लाइफ पे, ठीक है। तो जो ब्रिटिश थे उन्होंने अपना जो कंट्रोल है वो जंगलों पर क्या कर रहा था, एक्सटेंड किया, जिसकी वजह से जो जंगल का जो प्रॉपर्टी है वो अब ट्राइब ट्राइबल पीपल का ना होकर के स्टेट प्रॉपर्टी कहलाने लगा, ठीक है। अब जब स्टेट प्रॉपर्टी कहलाने लगा तो उसमें कुछ जंगल जो है वो रिजर्व फॉरेस्ट हो गए, ठीक है, जहाँ के जितने भी टिम्बर लकड़ियाँ थी, जो भी प्रोड्यूस थे वो ब्रिटिश जो थे जैसा वो चाहते थे वैसा करते थे, और वहाँ उन लोग को आसानी से फ्रीली मूव करना या फिर वहाँ से झूम कल्टीवेशन करना, फ्रूट क्लिक करना या फिर शिकार करना, ये सारा वहाँ बैन हो चुका था। अब इस सिचुएशन में झूम कल्टीवेटर्स भाई करे तो करे क्या, ठीक है ना। अब उनको ये अब उनको मजबूरन अलग अलग जगहों सर्च में हो गए अपने काम के लिए और लिवलीहुड के लिए, क्योंकि वहाँ तो बैन हो चुका था और वो जाने ही नहीं देते थे। लेकिन जब अब उन लेकिन अंग्रेज़ों के साथ भी एक प्रॉब्लम आई, जब उन्होंने इन ट्राइबल लोगों को स्टॉप कर दिया तो वो कहीं और चले गए। तो एक परेशानी क्या हुई कि उन्हें लेबर की परेशानी होने लगी, ठीक है ना। तो उन्होंने फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को बोला कि अब जो है लेबर वो हम कहाँ से लाएं, और जो स्टीप स्लीपर है, स्लीपर जो जंगल सॉरी जो ट्रेन में जो जो ट्रेन की जो पटरी होती है, तो ये ट्रेन की पटरी है वो देखिएगा एक लॉग पे ऐसे ऐसे फिक्स्ड होती है, जिसको हम लोग बोलते हैं स्लीपर, ठीक है। तो ये भी लकड़ी का होता है, अभी भी होता है। तो ये जो है स्लीपर है ये कहाँ से आए, ठीक है।
क्योंकि रेलवे का भी काम स्टार्ट हो चुका था हमारे यहाँ। तो sleeper horizontal plank of wood on which railway lines are laid, ठीक है। अब यहाँ पे जो झूम, उनको लेबर की प्रॉब्लम होने लगी, तो उन्होंने इसका इस एक सॉल्यूशन निकाला कि जो झूम कल्टीवेटर्स हैं इनको हम कुछ पैच ऑफ लैंड स्मॉल देंगे, अलाउ करेंगे, और उसके बदले में उनको हमें एक रेगुलर, है ना, एक रेगुलर लेबर क्या करना होगा, प्रोवाइड करना होगा। तो इस तरह से क्या होगा कि जो उनकी जो लेबर की जो, हाँ, जो कमी थी वो भी क्या होगी, रेगुलर सप्लाई के तहत बहुत सस्ते दाम पे क्या हो गई, पूरी हो गई, ठीक है। अब आगे देखते हैं हम लोग कि ये जो लैंड है, है ना, ये इस पे, इस लैंड पे रहना, अंग्रेज़ों के लैंड पे रहना कितना मुश्किल था उनके लिए। तो हम एक जो क्या कह सकते हैं, एक सॉन्ग है या फिर जो भी है जो लिखा हुआ है, इसके द्वारा हम लोग देख सकते हैं। In the nineteen thirties Verrier Elwin visited the land of Baigas, यानी कि सेंट्रल इंडिया के जो ट्राइब थे उनके लैंड को विजिट करते हैं। तो उन्होंने वहाँ पे देखा कि <clears throat> जो कस्टम, क्योंकि वो वहाँ के प्रैक्टिस और कस्टम को जानना चाहते थे, उनके जो आर्ट है, फोल्क लेयर है, इनको ही जानना चाहते थे, और वहाँ के उन्होंने बहुत सारे सॉन्ग्स, हाँ ये सॉन्ग ही है, उसको रिकॉर्ड किया है। और जो, जो कि ब्रिटिश जो है वो अपने हार्ड टाइम में खुद को आ, मतलब थोड़ा अच्छा फील कराने के लिए गाते थे। तो ये इस तरह से है। In this land of English how hard it is to live, कह रहा है कि इस अंग्रेजों के ज़मीन पे रहना कितना मुश्किल है। How hard it is to live in the village sits the land landlord, यानी कि गांव में लैंडलॉर्ड बैठता है, गेट पे कोटवारी, गार्डन पे पटवारी और फील्ड में सरकार। इतने मतलब हमारे साथ जो आ, क्या कहते हैं, रखवाली हो रही है हमारे साथ। और कह रहे हैं कि in this land of English how hard it is to live, कह रहे हैं कि <clears throat> मवेशी टैक्स पे करने के लिए गाय बेचना पड़ता है, है ना, और फॉरेस्ट टैक्स पे करने के लिए भैंस बेचना पड़ता है, और लैंड टैक्स बेचने के लिए आपका बुलक ही बेचना पड़ता है, बैली बेचना पड़ता है। तो बताइए कि जब सब कुछ हम बेच ही देंगे तो हम अपना भोजन कहाँ से लाएंगे, और ये इस तरह से कितना मुश्किल था इनके लैंड पे रहना। अब हम यहाँ पे आते हैं, देखते हैं कि ये जो ये जो गोदरा वुमेन है ये सिल्क वीव कर रही हैं। तो <clears throat> जो मेनी ट्राइब्स थे, है ना, इन्होंने जो कॉलोनियल फॉरेस्ट लॉ थे उनकी अगेंस्ट उन्होंने प्रोटेस्ट भी किया, ठीक है ना, रिएक्ट भी किया। उन्होंने क्या किया कि भाई जो तुम नया रूल बना रहे हो, जो तुम हमारे जो जो भी डिमांड कर रहे हो, हम इसको नहीं मानेंगे, ठीक है। और उनका जो प्रैक्टिस था पहले से जो चल रहा था, जिनको उन लोगों ने इलीगल डिक्लेयर कर दिया था, वो उसको वैसे ही करते रहे, ठीक है। और जब जब ज़्यादा दिक्कत हुई तो ओपन रिवेलियन भी रोज़ हुए, मतलब राइज हुए, और इस तरह से एक रिवॉल्ट भी हो गया जिसका नाम था सोंगराम संगमा, जो कि 1906 में हुआ था असम में, ठीक है।
और जो फॉरेस्ट सत्याग्रह है ये 1930 में हुआ था सेंट्रल प्रोविंसेस में, यानी कि हमारे प्रांतों में हुए थे, सेंट्रल प्रांतों में, ठीक है। तो ये जो जो दो हमारे रिवोल्ट हैं ये हमारे ट्राइबल पीपल के द्वारा किए हुए हैं, एक 1906 में है और एक 1930 में है। अब जो प्रॉब्लम है वो ट्रेड के साथ कैसा था। अब नाइनटीन सेंचुरी के दौरान देखा गया कि जो जो ट्राइबल ग्रुप है, है ना, ये जो ट्रेडर्स और मनी लेंडर हैं ये जंगल आते हैं, ठीक है ना, और जंगल कभी कभी नहीं आते, बहुत ज़्यादा, यानी इनका आना जाना क्या हो गया, अचानक से बढ़ गया। अब ये क्या यहाँ से क्या करते हैं, फॉरेस्ट जो प्रोडक्ट है वो ख़रीदते हैं और उसके बदले उनको क्या करते हैं, उनके कैश लोन देते हैं और उनको बोलते हैं कि तुम आ, मतलब वेजेस के लिए काम करो, यानी कुछ मजदूरी ले लो और काम करो, ठीक है ना। लेकिन जो ट्राइबल पीपल थे वो इसके कॉन्सिक्वेंसेस को नहीं समझ पा रहे थे कि इसका परिणाम क्या होगा और क्या हो रहा था, वो समझ नहीं पाए। अब जैसे कि हम यहाँ पे देखते हैं एक सिल्क का हमारे पास एक जो चीज़ है वो जो सिल्क ग्रोवर है उनका एक केस देखते हैं। एटीन सेंचुरी में जो इंडियन सिल्क ग्रोवर है, है ना, उसकी जो सिल्क की जो डिमांड है यूरोपियन मार्केट में बहुत बढ़ गई, क्योंकि यहाँ का जो इंडिया का जो फाइन क्वालिटी का जो सिल्क था उसकी वहाँ पे बहुत ज़्यादा वैल्यू थी, ठीक है, और इसका एक्सपोर्ट भी क्या हुआ, इंडिया से इंक्रीज़ हो गया बहुत ज़्यादा। तो जैसे ही मार्केट वहाँ एक्सपेंड हुआ, ईस्ट इंडिया कंपनी को ये सिल्क जो प्रोडक्शन है इसके ज़रूरत को पूरा करने के लिए, इसको ग्रोइंग डिमांड को मीट करने के लिए एनकरेज करने लगे सिल्क ग्रोवर के बीच में कि भाई तुम एक काम करो, सिल्क जो प्रोडक्शन है इसको खूब बढ़ाओ, ठीक है। हज़ारीबाग है ना, जो कि अभी झारखंड में है, ये एक एरिया है जहाँ पे संथाल और रहते थे और वो कुकुन को रियर करते थे। यानी कुकुन क्या होता है, वो जो सिल्क वॉर्म का जो सबसे जो स्टार्टिंग का होता है वो चीज़ वो लोग रियर करने लगे। और जो ट्रेडर्स थे वो उसको सिल्क को क्या करते थे, डील करते थे एजेंट से, और वो बोलते थे कि अगर तुम कुकुन को ग्रो करोगे, ठीक है ना, तो एक थाउजेंड कुकुन के लिए हम तुमको तीन से चार रुपया देंगे। और ये जो कुकुन था इसको वो लोग बुर्दवान गया के पास वो क्या करते थे, एक्सपोर्ट करते थे और उससे लगभग पाँच गुना दाम बढ़ा करके बेचते थे। यानी कि जो मिडिल मैन था वो उसको मिडिल मैन क्यों बोलते हैं, क्योंकि एक्सपोर्ट को और ट्रेड को ख़रीदने को और बेचने को बीच में काम करता था, इसलिए उसको मिडिल मैन बोलते हैं। वो सबसे ज़्यादा प्रॉफिट कमा लेता था, है ना। सिल्क ग्रोअर भी उतना नहीं कमा पा रहे थे जितना कि वो बीच वाला आदमी कमा लेता था, जिससे उसको ह्यूज प्रॉफिट भी होता था। तो जो सिल्क ग्रोवर है ये बहुत कम कमा पा रहे थे। तो उन्होंने देखा कि जो मार्केट है, है ना, और ये जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं उनके क्या है, इनेमी है, दुश्मन है। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि हजांग वुमेन है जो कि मैट बुन रही है, और जो वुमेन होती थी वो उनको आप सिर्फ डोमेस्टिक वर्क तक कन्फाइन नहीं कर सकते थे, वो लोग फैक्ट्रीज में भी जाती थी, खेतों में भी जाती थी और साथ साथ अपने बच्चों को भी वो कैरी करती थी, ठीक है। बातें हम यहाँ पे ये जो है कोल माइनर्स हैं बिहार के, 1948 की ये फ़ोटो है, ठीक है। तो 1930 में क्या हुआ कि जो 50% जो माइनर्स थे, है ना, वो झरिया और रानीगंज कोल माइनर्स थे, ठीक है ना, जो कि बिहार के ट्राइबल लोग ही थे। वो बहुत ही डीप, है ना, बहुत ही डीप वो में काम करते थे, सफोकेटिंग यानी कि जिसमें दम घुटने वाले खानों में वो काम करते थे, है ना, और वो काफ़ी बहुत डेंजरस होता था जिसमें कि प्राय जान भी चली जाती थी। और जो वर्कर्स हैं इसमें नाइनटीन से नाइनटीन थर्टीज़ तक जो है लगभग 2000 वर्कर्स क्या हो सकते, क्या होते थे हर साल इस कोल माइंस में मर जाते थे। अभी भी कोल माइंस होता है और अभी भी लोग मतलब ऐसा हो, ऐसी घटनाएँ होती रहती हैं। चलिए आगे देखते हैं। द सर्च फॉर वर्क, यानी कि जो प्लाइट ऑफ Tribals, यानी जो Tribals की जो दशा थी, है ना, वो उनके घर से दूर जाने पर तो और बुरी हो जा रही थी। यानी कि वो घर के पास रह रहे थे तो परेशानी तो हो ही रही थी, लेकिन जब वो काम के सर्च में दूर जाते थे तो वहाँ उनकी दशा जो है वो और बुरी हो रही थी, क्योंकि वहाँ वो जाते थे तो वहाँ पे वो टी प्लांटेशन करते थे, ठीक है ना, माइनिंग का काम करते थे। और इस काम के लिए जो ट्री प्लांटेशन और जो कोल माइनर्स ऑफ झारखंड थे, उन्होंने जो, जो उसके मालिक थे Tribals को रिक्रूट करने लगे, यानी उनकी वो नियुक्ति करने लगे और उनको जो एक कॉन्ट्रैक्ट के तहत तहत रिक्रूट किया जाता था, जिसमें उनको लो वेजेस दिया जाता था और उनको उसमें घर जाना, मतलब कि उस कॉन्ट्रैक्ट को साइन कर लिया तो इतने साल तक काम करना है, इसके बीच में आप घर नहीं जा सकते हैं, तो घर आने के लिए भी उनको परेशानी हो जाती थी इस तरह से। अब ये क्लोजर लुक में देखते हैं कि जो नाइनटीन सेंचुरी जो ट्वेंटी सेंचुरी है, इसमें जो ट्राइबल ग्रुप है उन्होंने अलग-अलग जगहों पे मतलब क्रांतियाँ भी की हैं, क्योंकि उनके जो लॉज हैं उसमें चेंजेस आ रहे थे, उनके पर उनके प्रैक्टिसेस पे, यानी वो जो पहले से चीज़ों को फॉलो कर रहे थे उस पर रेस्ट्रिक्शंस लग रहे थे। तो इन चीज़ों को लिए उन्होंने क्या किया, कहीं ना कहीं रेबल भी किया, ठीक है। उनको नई नए नए टैक्सेस देने लगे, ठीक है ना, और जो ट्रेडर्स थे उनको एक्सप्लॉइट यानी बर्बाद करने लगे, मनी लेंडर और ट्रेडर्स जो थे, ठीक है ना। तो इसके खिलाफ जो कोल थे, है ना, जो कोल ट्राइब के लोग थे, इन्होंने 1831 से लेकर 32 में एक रेबल किया था। संथाल जो थे उनका रिवोल्ट 1855 में हुआ। जो बस्तर रिबेलियन है जो कि सेंट्रल इंडिया में हुआ 1910 में हुआ, और जो वर्ली रिवोल्ट है महाराष्ट्र का वो 1940 में हुआ। तो the movement that Birsa led was one such movement, और जो जो बिरसा मुंडा ने भी जो आंदोलन किया था वो भी इसी तरह का एक मूवमेंट था, ठीक है।
तो देखते हैं यहाँ पे Birsa Munda. Blood trickles from my shoulder, यानी कि मेरे जो कंधे हैं उससे बूंद बूंद करके खून टपक रहा था। तो जो the songs of Munda sang bemoaned their misery, यानी कि जो उनकी जो, जो माइजरी था उसको वो क्या करता है, शोक को यहाँ पे दर्शाता है। Alas under the drudgery of forced labour, यानी कि जो कठोर जो, जो लेबर था उसके अंदर जो उनके शोल्डर्स थे उनसे वो खून टपक टपक के गिरते थे। डे एंड नाइट, है ना, ज़मींदार जो थे उनसे वो काम लेते थे। Annoy and irritated me and day and night I groan, यानी कि वो जो गुस्से थे, फ्रस्ट्रेटेड थे, वो रात दिन क्या करते थे, रोते थे। और ये उनकी क्या थी, कंडीशन थी। उनके पास घर नहीं था और वो बोल रहे हैं कि जब इतनी सारी परेशानियां थी तो इंसान कहाँ से अपना खुशी लेगा, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे ये क्या हो रहा है। बिरसा मुंडा, बिरसा मुंडा का जो जन्म है ये 1870 के बीच में हुआ था। वो एक गरीब पिता के बेटे थे, है ना। उनका जो जन्म, जो लालन पालन हुआ है वो एक बोहोंगा, है ना, grazing sheep playing the flute, यानी कि भेड़ को चराते हुए, है ना, बोहोंडा जंगल के अराउंड, है ना, और बांसुरी बजाते हुए, लोकल अखाड़ा में डांस करते हुए इनका बचपन गुजरा हुआ है, यानी वो ऐसे बड़े हैं। अब forced by poverty his father had to move place to place looking for work, यानी कि गरीबी की वजह से उनके पिताजी को एक जगह से दूसरी जगह जाना होता था काम के चक्कर में, ठीक है। और उस समय वो क्या थे कि एडोलेसेंट थे, यानी कि एक किशोर थे। तो वो बिरसा, बिरसा मुंडा ने बहुत सारी जो टेल्स हैं, कहानियाँ हैं, वो सुन रखी थी कि किस तरह से जो उनके सरदार थे, लीडर्स थे, मतलब कि कम्युनिटी में किस तरह से वो रिवोल्ट करते हैं, या फिर उनका जो पास्ट था पहले वो कितना गोल्डन एक एज शेयर करते थे। तो इस तरह की वो गोल्डन एज के बारे में बात करते थे और वो बताते थे कि जो मुंडा है, है ना, उनको किस तरह से जो दिकूज है, यानी कि जो अंग्रेज हैं, फॉरेनर हैं, वो उन्होंने किस तरह से उनको ऑप्रेस्ड कर रखा है, दबा रखा है। और वो चाहते हैं कि वो एक ऐसा समय आए जो कि वो पहले एंजॉय करते थे, उसको रिस्टोर करना चाहते थे। जो उनके जो पूर्वज हैं, जिस रुतबे को वो एंजॉय करते थे, वो वापस इस्टेब्लिश कर लें, ठीक है। तो जो उनके डिसेंडेंट थे, यानी जो उनके जो उत्तराधिकारी थे, है ना, वो ओरिजिनल सेटलर के, वो अपने लैंड के लिए, यानी मुल्क की लड़ाई के लिए लड़ते थे और लोगों को ये याद दिलाते थे कि तुम अपना किंगडम को विन बैक करो, यानी कि वापस से जीतो, जो तुम्हारा था, जो तुम्हारी इज्जत थी, जो तुम्हारा रुतबा था, उसको वापस से लाओ। तो बिरसा जो थे, है ना, वो लोकल मिशनरी स्कूल में गए और वहाँ के जो सरमन्स मिशनरीज थे उनको उन्होंने सुना और उन्होंने ये भी देखा कि जो मुंडाज हैं, है ना, इसका पॉसिबल है कि वो अपने किंगडम को जो है हेवन, किंगडम ऑफ हेवन है, उसको वापस से रीगेन कर सकते हैं, जो उनके राइट्स हैं और जो उनके किंगडम है उनको वापस से ले सकते हैं। और ये सिर्फ तभी पॉसिबल है जब वो एक गुड क्रिश्चियन बन जाए, यानी कि वहाँ के जो सरमोन्स हैं मिशनरीज को उन्होंने ये कहा, क्योंकि उन, उन वो ये कह रहे थे कि वो जो ट्राइब्स हैं वो बैड प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है ना, तो जो बिरसा मुंडा है इन्होंने कुछ टाइम स्पेंड किया कंपनी के प्रोमिनेंट वैष्णव। अभी जो वैष्णव प्रीचर क्या होते हैं, जो विष्णु भगवान के वर्शिप करते हैं, पूजा करते हैं, इसको वैष्णव बोलते हैं। वो एक सैक्रेड थ्रेड यानी वो एक पवित्र धागा पहनते थे, है ना, और वो शुद्धता को और पीटी को काफ़ी वो इम्पोर्टेंस देते थे। जो बिरसा मुंडा है ये बहुत सारे लोगों के आइडियाज़ से क्या थे, इन्फ्लुएंस थे, और इन्फ्लुएंस होकर के इन्होंने जो लोग थे ट्राइबल लोग, इनमें रिफॉर्मेशन का काम किया, मतलब सुधार लाए और उनको बोला कि भाई तुम लिकर ड्रिंक मत करो, शराब मत पियो, गांव को साफ रखो, है ना, और विच क्राफ्ट एंड सॉसरी यानी कि जादू टोना ये सब बंद कर दो, है ना। और हमें ये हमेशा याद रखना चाहिए कि जो <clears throat> but we must remember that Birsa also turn against missionaries and Hindu landlord. लेकिन हमें ये भी याद रखने वाली चीज़ है कि जो बिरसा मुंडा है, जो मिशनरीज थे और हिंदूज थे, इनके वो खिलाफ भी गए, क्योंकि उनको ये लग रहा था कि ये लोग कहीं ना कहीं जो मुंडा की लाइफ है वो उसको रियून कर रहे हैं, बर्बाद कर रहे हैं। तो अठारह सौ पंचानवे में जो, जैसे कि आपने स्टार्टिंग में पढ़ा था कि वो लोगों को घूम घूम कर ये उनसे अर्ज करते थे, उनसे ये आग्रह करते थे कि उनका जो ग्लोरियस पास्ट है, है ना, उसको वो वापस से रिकवर करें। वो गोल्डन एज की उनसे बात करते थे, जिसमें कि जिसे वो सतयुग कहते थे, द एज ऑफ ट्रुथ, जहाँ पे कि मुंडास जो हैं वो एक अच्छी लाइफ जीते थे, है ना, वो एम्बैंकमेंट बांध बनाते थे, है ना, नेचुरल स्प्रिंग्स टैप करते थे, पेड़ रोपते थे, बगीचे लगाते थे, कल्टीवेशन को प्रैक्टिस करते थे और अपने जीवन यापन करते थे। अब कह रहे हैं कि they did not kill their brethren and relatives. वो अपने आ, क्या करते हैं, अपने जो साथी सहपाठी के रिश्तेदार हैं उनको वो नहीं मारते थे। They lived ऑनेस्टली, वो ईमानदारी से रहते थे। तो बुरसा बिरसा मुंडा जो है <clears throat> वो काम के लिए कुछ लैंड पे भी गए, सेटल डाउन भी हुए, कल्टीवेट देयर फील्ड्स, ठीक है। तो वो ये भी चाहते थे कि लोग जो हैं वो सेटल डाउन हो जाए और वो काम एक मतलब कि एक जो है शिफ्टिंग से वो एक सेटल्ड लाइफ जीने लगे, ठीक है। लेकिन जो बिरसा मुंडा थे वो ब्रिटिश ऑफिसर्स के जो पॉलिटिकल एम थे, है ना, उससे वो परेशान थे, जिसकी वजह से क्या हुआ, बिरसा मूवमेंट हुआ, ठीक है ना। तो अब ये क्यों हुआ, for it wanted to drive out missionaries money lender, क्योंकि इसका कारण क्या था कि जो बिरसा मुंडा थे वो मिशनरीज थे उनको बाहर फेंकना चाहते थे, क्योंकि वो कहते थे कि भाई तुम क्रिश्चियन बन जाओ। तो आप किसी भी एक रिलीजन वाले इंसान को अगर आप बोलिएगा कि तुम अपना धर्म बदल दो तो भाई उसको गुस्सा आएगा। मनी लेंडर्स को जो कि हाई रेट पे लोन्स देते थे, हिंदू लैंडलॉर्ड थे और जो गवर्नमेंट थे वो उनको क्या करते थे, उनको वो बाहर उखाड़ फेंकना चाहते थे, ड्राइव आउट करना चाहते थे। और एक मुंडा राज सेट करना चाहते थे जहाँ पे कि बिरसा जो होंगे वो उसके हेड होंगे, और जितने भी जो फोर्सेस हैं, है ना, जो उनकी माइजरी के और उनके जो लाइफ को डिस्ट्रॉय करने के हैं उनको वो हटाना चाहते थे, जिसकी वजह से वो सफ़र कर रहे थे।
अब जो हमारे पास जो है कि जो ब्रिटिश जो थे है ना, इन्होंने जो पॉलिसीज़ बना रखी थी उसकी वजह से जो उनकी ट्रेडिशनल लैंड सिस्टम है वो डिस्ट्रॉय हो रहे थे। Hindu landlords and money lenders were taking over their land. अब वो लोग क्या कर रहे थे, उनकी ज़मीन को कहीं ना कहीं टेक ओवर कर रहे थे। मिशनरीज भी उनके जो ट्रेडिशनल कल्चर थे उसको क्रिटिसाइज़ कर रहे थे, बोल रहे थे कि तुम लोग अच्छे से नहीं रहते हो, तुम लोग क्रिश्चियन बन जाओ तो अच्छे से रहोगे, इस तरह से। तो जो movement spread, the British officers decided to act. लेकिन जब आंदोलन हुआ तो ब्रिटिश गवर्नमेंट है, इन्होंने इस पर एक्ट करने का सोचा, ठीक है ना। उन्होंने अठारह सौ पंचानवे में बिरसा मुंडा को अरेस्ट कर लिया, ठीक है ना। उन, आ, उनको बोला राइट करने, यानी कि आ, जब आ, एक अलग-अलग जो मानने वाले लोग जो होते हैं किसी बात के लड़ने लगते हैं तो राइट के लिए, और उनको दो साल के लिए जेल भी भेज दिया। जब अठारह सौ सत्तावन में जब बिरसा मुंडा वापस आए तो फिर से वापस से वो टूर करने लगे, लोगों को गैदर करने लगे सपोर्ट के लिए, ठीक है। और उन्होंने जो ट्रेडिशनल सिंबल है, लैंग्वेज है, उसको यूज़ किया ताकि लोगों को, ऐसा करने से क्या होता है, लोगों को याद आता है अच्छा पहले हम ऐसा जीते थे, तो उनके अंदर एक वो चीज़ राउज़ होती है। और उन्होंने बोला था कि लोगों को ये जो रावण है इसको डिस्ट्रॉय करना है। अब रावण के फॉर्म में कौन था, जो Dikus थे और जो यूरोपियंस थे, ठीक है ना, इनको ख़त्म करना है और हमें अपना एक किंगडम वापस इस्टेब्लिश करना है, अपने लीडर, अपने लीडरशिप में वो करना चाहते थे, ठीक है। अब जो बिरसा के फॉलोअर्स थे, है ना, ये लोग जो, अ, सिम, अ, जो सिंबल ऑफ Dikus, उनके जो यूरोपियन पावर्स के जितने भी सिंबल्स थे उनको वो टारगेट करने लगे, ठीक है ना। जैसे कि वो पुलिस स्टेशन पे अटैक करने लगे, चर्च पे अटैक करने लगे, है ना, प्रॉपर्टी को रेड करने लगे, लूटने लगे, मनी लेंडर्स और ज़मींदार की प्रॉपर्टी को लूटने लगे, उनकी भी प्रॉपर्टी को लूटने लगे, ठीक है ना। They raise the white flag as a symbol of Birsa Raj, और उन्होंने अपना एक अलग वाइट फ्लैग निकाला बिरसा राज के सिंबल के फॉर्म में, ठीक है। अब अठारह उन्नीस सौ में क्या हुआ कि जो, अ, हमारे जो बिरसा मुंडा थे, कॉलरा से उनकी मृत्यु हो गई और जो मूवमेंट है ये फेड आउट हो गया, यानी ये धीमा पड़ गया। फिर भी जो इसका जो, अ, मूवमेंट है इसका सिग्निफिकेंट, अ, अ, मतलब रोल पड़ा। अब पहला जो था ये कि कहीं ना कहीं जो कॉलोनियल गवर्नमेंट है, है ना, जो इन्होंने लैंड के लिए जो नए नए जो रूल्स इंट्रोड्यूस किए थे, तो उन्हें ये लगने लगा कि ये जो रूल्स है जो, जो कि Dikus ने दिया है, इसको आसानी से वो क्या करेंगे, ट्राइबल जो लोग हैं वो अलाउ नहीं करेंगे, ठीक है ना। दूसरा क्या था कि उन्होंने एक, उन्होंने, अ, सेकंड जो था वो ये था कि ट्राइबल लोगों को एक बार अपना ये दिखाने के लिए म-, मौका मिला कि उनके अंदर भी ये कैपेसिटी है कि वो प्रोटेस्ट कर सकते हैं इनजस्टिस, नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़, और अपने एंगर को अगेंस्ट को वो कॉलोनियल रूप के, अ, विरुद्ध एक्सप्रेस कर सकते हैं, ठीक है। और इन्होंने ये काम अपने, अपने स्पेसिफिक वे में किया। अब उन्होंने अपने रिचुअल्स जो हैं, inventing their own rituals and symbol of struggle. तो ये था आज का इतना चैप्टर, ठीक है। अब मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, आज के लिए इतना ही, थैंक यू।